हलो फ्रेंड्स नमस्कार वेलकम बेक मैं चैनल टार्गेट टीचर जॉब में फ्रेंग का स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल टार्गेट टीचर जॉब में दोस्तों आज हम 223 वर्ष चतुर्थ प्रस्निपत्र जनसंक्या सिचा यह हम पर्यावर्ड सिचा के विशे में पढ़ेंगे और यह है आपका लेक्चर नमबर 29 तो चलिए शुरू करते हैं कोश्चन है प्रयावर्ड का अर्थ और परिभासा बताती है इसके प्रकारों की विवेचना कीजी यह आपका 2009 और 2012 में आया हुआ कोश्चन है और इसी तरह का एक कोश्चन है प्रयावर्ड को परिभासित कीजिए प्रयावर्ड यह संकट के विभिन कार्डों यों उत्तर देखते हैं परियावरण का अप्राय हमारे चारुत तरफ पाए जाने वाले सामाजिक, प्राक्रितिक, सांस्कृतिक, धार्मिक, राजनेतिक युमारतिक वातवरण से जो हमें प्रत्यच या प्रत्यच रूप से प्रभावित करते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं परियावरण कहते हैं परियावरण कातात पर हमारे चारों तरब चाहे वो सामाजिक तत्व हो या प्राकृतिक या सांस्कृतिक या धार्मिक या राजनेतिक या आर्थिक बातवरण से जो भी प्रत्यच या आप्रत्यच रूप से हमें प्रभावित करते हैं वो सब प्रियावरण के अंतरगत आते हैं प्रियावरण सब्द दो सब्दों परिधन आवरण से मिलकर बना है यहां परी का अर्थ है चारो और आवरण का अर्थ है ढखा हुआ इस प्रकार हम कह सकते हैं कि परियावरण का अब्राई उन तथियों से है जो हमारे चारो ओर से ढखे या घेरे हुए है परिधन आवरण परि का क्या मतलब है यहाँ पर चारो ओर आवरण का मतलब ढखा हुआ तो जो हमारे चारो ओड एक आवरड का निर्वान करते हैं वो होता है परियावरड परियावरड सब्द अंग्रेजी भासा के इन्वार्मेंट सब्द का हिंदी रूपांतर है जिसकी उत्पत्ती फ्रांसेसी भासा के एन्वीरोनर सब्द से हुई है कुछ विचारक एन्वार्मेंट की या पेच्छा होबीटेट सब्द का प्रियोग करते हैं जिसका हविपरा एक सुनिस्चित अस्थान या परिभिष्टी या प्रविट्थी से लगाया जाता है habitat का मतलब ऐसा स्थान जो सुनिस्चित हो और जो परिश्थिति या परिविरत से निर्मित हो परियावरण एक समस्ठी है और मानों इस समस्ठी का अंग है दोनों का ही आस्तुवित और संदंत्र नहीं है बलकि दोनों में अन्योआश्रित संबंद है यहां पर परियावरण का संबन्द और प्रकिति जो हमें चार तरफ से घेरे हुए है वो दोनों ही एक दूसरे के उपर आस्रित हैं जिन सवर के अनुसार जो जयो स्वरूप या वस्तु कि वो निकट से घेरे होते हैं उन्हें प्रत्यच रूप से प्रभावित करते हैं जो जयो स्वरूप या वस्तु हमें निकट रूप से घेरे होते हैं वो हमें प्रत्यच रूप से प्रभावित करते हैं तो उन्हें हम प्रयावरण कहते हैं हर स्कोविट के नुसार पर्यावरण उन सब बाहरी दसाओं और प्रभावों का योग है जो प्राड़ी या अवियवी जीवन और विकास पर प्रभाव डालते हैं वो सारे कंडिसंस वो सारे इंप्रेशन जो हमें प्रभावित करें उन्हें हम क्या कहेंगे प्रयावरण कहेंगे वुडवर्त के नुसार प्रयावरण में वे सब हैं जिन्होंने प्रक्तिके जीवन प्रारम करने के समय से प्रभावित किया है जो हमारा जीवन प्रारम होने से हमें प्रभावित करते हैं वो क्या है प्रियावरड है जे एस रास के नुसार प्रियावरड है वह बाह सकती है जो हमें प्रभावित करती है जो भी बाह सकतियां है जो हमें प्रभावित करती है उन्हें हम क्या कहते हैं प्रियावरड कहते है खुसू के अनुसार है प्रियावड से वे संसाधन जिनके अंतरगत भूमी पर तथा भूमी के नीचे जाने वाले तत्व, जल, जीऊ, हवा, था, जीऊं की साहता करने वाली सभी बस्तुवें समलित हैं यहाँ पर इनका कहना है कि प्रियावड वे संसाधन है जो हमारे भूमी पर और भूमी के नीचे हवा तथा जीऊं की सहायता करने वाली बस्तुवें समलित होती हैं वो क्या कहलाती है परियावरण कहलाती है चलिए देखते हैं परियावरण के प्रकार परियावरण का प्रकार हमारे चारो और पाये जाने वाले सामाजिक प्राकृतिक सांस्कृतिक धार्मिक राजनेतिक आर्थिक वातावरण से है हमारे चारो तरफ जिस तरह के भी वाताव प्रत्यच रूप से प्रत्यच रूप से उभर कर सामने आते हैं प्रित्वी पर रहने वाले प्रत्यक जीवों का प्रत्य चिया प्रत्य चुरूप से प्रकृति से सम्मन्द होता और प्रत्यक जीवों पर्यावरड पर ही निर्भर होता है और यहाँ पे कहा जा रहा है कि पर्यावरण के तीन पच अस्पष्ट रूप से उभर कर सामने आते भगोलिक प्रयावरण, सामाजिक प्रयावरण और सांस्कृतिक प्रयावरण लेडिस ने परियावड को प्राकुर्तिक, सामाजिक और सांस्कृतिक इस तीन रूप में विभाजित किया है तो डाक्टर रगवनसी ने आवास के आधार पर तीन तरह के परियावड अलवै जलिय परियावड, समंद्री परियावड, अस्थली परियावड बताए है यहीं पर डाक्टर रगवनसी ने आवास के अधार पर तीन तरह के परियावरण बताएं हैं रहने के अधार पर ही इन्होंने तीन तरह के परियावरण बताएं अलवे, जलीय परियावरण, समंद्रीय परियावरण और अस्थलीय परियावरण जान राव ने प्रियावरड के पांच प्रकारों का विवरड किया है जो मनुस्य और उसके परवेश से जुड़ी समस्त जटिलताओं की और उन्मुक है यह पांच प्रकार हैं भोतिक परियावर्ड, सामाजिक परियावर्ड, आर्थिक परियावर्ड, सौंद्रेयात्मक परियावर्ड और सांस्कृतिक परियावर्ड यहाँ पे हम देख रहे हैं अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग प्रियावरणों के प्रकार बताए हैं तो सबसे पहरे हमने देखा था लैडिस के अनुसार तो लैडिस ने प्रियावरण के तीन प्रकार बताया थे भौतिक परियावर्ड था सामाजिक परियावर्ड, आर्थिक परियावर्ड, सौंदर्यात्मक परियावर्ड और सांस्कृतिक परियावर्ड और आगे देखते हैं डाक्टर चंद्रभूसर पार्ठक ने परियावर्ड को साथ छेत्रों में विभाजित किया है नमबर वन है भोतिक परियावरड, सामाजिक परियावरड, मनुवैज्यानिक परियावरड, नमबर चार है सांस्कृतिक परियावरड और सौंदर्य बोधक, बोधात्मक परियावरड, सचिक परियावरड और आर्थिक परियावरड परियावरण के इस विभाजन में अधिकतर विद्वान मुख्य रूप से तीन प्रकार प्राकृतिक, भौगोलिक, सामाजिक और सांस्कृतिक प्रयावरण को मानता देते हैं प्राकृतिक या भागौलिक नमबर वन और नमबर दो है सामाजिक और नमबर तीसरा सांस्कृतिक प्रयावरण यहाँ पे हर विद्वान की उकारिंग देखा जाए तो तीन प्रयावरण मुख्धी रूप से निकल कर सामने आते हैं तो कुछ विद्वान प्रभाव की द्रिष्टी से प्रयावरण के दो रूप मानते हैं अनुकूल प्रयावरण और प्रतिकूल प्रयावरण दोस्तों जिस तरह से यहाँ पे लिखा गया इस तरह से आपको भी अपने एक्जाम में डिटेल करना होगा कि हर अलग-अलग विद्वानों के उकारिंग प्रयावरण के जो प्रकार है तो अनुकूल प्रयावरण किसी प्राणी के अस्तुत की रच्छा और विकास में सहायक होता है वो उसके अनकूल होता है ब्रिद्धी और विकास के और जबकि प्रतिकूल प्रयावरण उसके अस्तुति की रच्छा और विकास में बाधक होता है जहां पर अनुकूलन नहीं पाय जाता है जहां पर बृध्धि और विकास रुख जाता है तो वो क्या हो जाता है प्रतिकूल प्रयावरण हो जाता है तो चलिए हम देखते हैं पहला है प्राकृतिक या भोगोलिक प्रयावरण से ताद पर उन समस्त भौतिक सकतियों प्रक्रियाओं या तत्वों से है जिनका प्रत्यच प्रभाव मानों पर पढ़ता है प्राकृतिक रूप से और भौतिक रूप से दूसरे सब्दों में प्राकृतिक प्रयावड का ताद पर उन सभी प्राकृतिक दसाओ और घटनाओ से है जो मानों द्वारा उत्पन नहीं है जिसका मानों के उपर कोई जो मानों के द्वारा कंट्रोलित नहीं है कंट्रोल नहीं किया जा सकता है उनको क्या कहेंगे प्राक्रितिक प्रयावड कहेंगे जो मनुष्य को पूर्णूरी रूप से प्रक्यति से प्राप्त हैं। इनमें भौतिक सकतियां प्रक्याएं और तत्त्वी इंसमलित होते हैं . अब देखते हैं भौतिक सक्तियां क्या हैं भौतिक सक्तियों सोरित तत्वे प्रित्वी की दैनिक और वासिक परिभ्रमण की गती जुआला मुखी क्रियाएं गुरुत्वा करशड की सक्ति आदी आती है भौतिक सक्तियों में ये सारी चीजे आती है जो जिस पर मनुस्य का क कोई कंट्रोल नहीं होता है ये प्रकृतिक के कंट्रोल में होती है और इन सक्तियों दारा प्रित्वी पर अनेक प्रकार की प्रक्रियां की जाती है इन सब का मानों पर प्रभाव पड़ता है प्रक्रितिक रूप से इन सारी चीजों का मानों पर प्रभाव पड़ता है ये भ फिकरड युम चालान ताप संभधन वाई और जल में गतियां उत्पन होते हैं यह सब प्रक्रियाएं हैं इन nutzen द्वारा भोतिक या प्राक्रितिक प्रयावरण में अनेक क्रियां उत्पन की जाती है जो मानों की क्रिया कलापों पर अपना प्रभाव डालती है भहतिक सक्तियों में हमने देखा था जो जोला मुखी क्रियाएं, गुरूत्वा करसर और पृत्वी की दयनिक और वासीक परिभ्रमड ये सब क्या थी? भहतिक सक्तियां थी और प्रक्रियाएं क्या थी? इसमें अपचय, अपरदन और आवसाधी करड, ताप, विकिरड और त तत्व के अंतरगत हमने क्या देखा था जिसमें मौसम जल्वाव अस्थलाकृति मिट्टियां और चटाने खनिज धरातली जल महासागर आधी जैविक तत्व बनस्पति जीव जन्तु अड़ु जीव और इसके अलावा मौसम जल्वा ये सारे समन्दित हैं तो ये सब तत्व के अंतरगत आते तो ये सब हम देख रहते किसके अंतरगत ये हम देख रहते आपके प्राकृतिक या भौगोलिक परियावर्ड जो हमें चारों तरफ से घेरे हुए हैं ये हम इनके अंतरगत देख रहते उपरियुक्त सभी बिलकर यहाँ पर जो प्राकृतिक परियावर्ण के अंतरगाताते हैं यह सभी मिलकर हमें प्राकृतिक या भौतिक परिवेश का निर्माड करते हैं यह सभी मनुस्ति के जीवन को प्रभावित भी करते हैं इन्हें यह प्राकृतिक या भौतिक परियाव में इनका रिषिजन ना तो ब्यक्ति द्वारा किया जाता है और ना ही नियंत्रित किया जाता है ये सब प्रकिति की देन हैं साधारण सब्दों में कहा जा सकता है कि प्रित्वी का धरातल आकास वायू परबत वन वनस्पतिया प्रित्वी के गर्म में विद्वान खानी से प मनुस्य के कंट्रोल में नहीं है वह प्रकृतिक प्रयावरण के अंतरगत आता है चलिए देखते हैं सामाजिक सभी मनुस्यों में यहां पर हम देखेंगे सभी प्राणियों में जो मनुस्य सरवादिक बुद्धिमान इसलिए माना जाता है क्योंकि वह सामाजिक और विवेक सील प्राणी है सभी प्राणी सभी जीव जन्तु प्राणियों में अगर देखा जाए तो सबसे विद्धिमान जो होता है मनुस्य तो मनुस्य विद्धिमान क्यों है क्योंकि वह सामाजिक और विवेक सील प्राणी है उसके अंदर बुद्धी और विवेक है और वो एक समाज में रहता है इसलिए वो सभी प्राणियों में सरवादिक बुद्धिमान भी माना जाता है समाज में रहकर वो अपने विभिन सामाजिक संगटनों तथा समूहों की रचना करता है ये समू या संगठन मानवी समू से निर्मित होते हैं जो मनुस्यों के द्वारा बना जाते हैं ये समू संगठन नहीं से निर्मित होते हैं तथा मनुस्यों को जन्म से मृत्यू तक प्रभावित भी करते हैं हमारा जो समाज है वो हमें जन में से लेकर मृत्यू तक प्रफावित करता हमारे जो आसपास के लोग हैं वो जिस तरह से रहेंगे हम भी उसी तरह से होते चले जाते हैं मनुस्त का यह समू यह संगठन परियावरणी यह मानवी संबंद से मिलकर बना होता है इसमें अनेक प्रकार के संबंद जैसे परिवार में पुत्र, पति, पत्नी, सास, बहु, पडोस, पडोसी, संबंद, राजनेतिक, दलो, इमराश्टों के संबंद, जाती, वर्ग, धर्म यह सभी सामाजिक परियावरण के आउस्यक अंग माने जाते हैं, परिवार से लेकर राजनेतिक, सामाजिक यह सब क्या है, परियावरण के ही अंगा है, इन सब अंगों के मद्द सामाजिक संबंद अस्थापित कर मनुस्य, परिवार तता समाज के वीच आंतिक क्रिया करत करता है और इनके आधार पर एक समाजिक परवेश बनाता है तता समाजिक परवेश ही समाजिक परियावरण का निर्णाढद करता है आप से मैं जो संबंद होते हैं चाहे वो राष्ट्र से लोगों का संबन्द है वो चाहे वो जाति के अधार पर हो या धर्म के अधार पर या राजनेतिक दलों के अधार पर हो तो वो एक सामाजिक परियावरण का निर्माड करता है यह सामाजिक परिवेसी सामाजिक परियावरण का निर्माड करता है इस प्रका के सामाजिक परिवेस में राहकर सामाजिक नीमों, रीति, रिवाजों, समुहों, संस्ताओं, संगठनों के साथ संपरक स्थावित करता है। के पूरक होते हैं समाज में रहकर एक दूसरे से सिख कर आदमी एक दूसरे में परिवर्तन देखता और करता है जिससे जीवन के कारे कलापों के संपादन वा ब्यक्तितु के निर्धारण की आधार भूमी तयार होती है और इस तरह से जो सामाजिक परियावरण है और ब्यक् का निर्धारड करते हैं तथा उनके पालन वा अधिग्रहण गवारा ब्यक्ति ब्यावहार अस्तर पर आच्रड करता है और उसके लिए अपने ब्यावहार के द्वारा वो आच्रड करता है समाज से समाज में रहने वाले लोगों से अतर कहा जा सकता है कि सामाजिक प्रयावर तो सामाजिक नियमों सांस्कृतिक पच्छ की समगरता का बोध होता है और इस तरह से जो उनके सामाजिक समंद होते हैं विविद संगठनों के माध्यम से और उनकी जो अपनी अंतह क्रिया होती है वो एक निर्धारी सामाजिक नियम हम सांस्कृतिक पच्च की समगरता का बोध करती है यहाँ पर हर तरह के नियम जो सांस्कृतिक पच्च की समगरता का बोध करते है सामाजिक प्रियावरण पर स्रिष्टी और सभिता पहले का सामाजिक जीवन कैसा था और आज का सामाजिक जीवन कैसा है वो समय के कॉर्डिंग चेंज होता रहा है क्योंकि जैसे सभिता होगी वैसे ही रिती रिवाज होंगे वैसे ही परंपराएं होंगी, वैसे ही मानिताएं होंगी और वैसे ही सामाजिक समू, सामाजिक धाचे, सामाजिक नीती होंगी और उसी की अनुरूप ही ब्यक्ति का सामाजिक पर्यावरण निर्मित होगा आप जिस तरह के सामाजिक प्रयावरण में रहते हैं चाहे वो पारमपरिक ढंक से हो चाहे वो मानताय हो या कुरूतिया हो या प्रताय हो वो सारे ही आपके जीवन के उपर प्रभाव डालती हैं आपके ब्यक्तितों को प्रभावित करती हैं साधारण सब्दों में मानवी संभंदों से निर्मित, समू, संगठन, समुदाय, समाज, समित्य और इसी प्रकार की अनसंस्थाएं सामाजिक प्रयावरण के अंतरगत आती हैं तो इस तरह की जो भी संस्था हैं वो क्या आती है समाजिक प्रयावरण के अंतरगत आती हैं चाहे वो संगठन हो समधाय हो समाज हो समिति हो ये सारी जो संस्था हैं वो समाजिक प्रयावरण के अंतरगत ही आती हैं जो समाज के लोग ही मिलकर इसका निर्माड किये रहते हैं नेक्स्ट हम देखते हैं सांस्कृतिक प्रयावरड सबसे पहले हमने देखा था प्राकृतिक प्रयावरड और उसके बाद सामाजिक प्रयावरड और तीसरा नंबर हमने देखा है सांस्कृतिक प्रयावरड चले देखते हैं सांस्कृतिक प्रयावरड के अंतरगत प्राकृ संस्कृतिक और सामाजिक प्रयावरण की भाद इस संस्कृतिक प्रयावरण भी मनुस्य के विकास का एक महत्यपूर पहलू है संस्कृतिक एक ऐसी धारड़ा है संस्कृति एक ऐसी धारड़ा है जिसमें रहकर मनुस्य में सामाजिकता का विकास होता है हमारी जो संस्कृति ह वो ही हमें एक समाजिक्ता का विकास करती है संस्कृति के अंतरगत्वे सभी प्रत्यच वस्तुए आती है जिनका निर्वाण मनुस से दारा होता है सांस्कृतिक प्रयावरण एक व्यक्ति को अन व्यक्तियों से एक समाज को दूसरे समाज से तदा एक समू को दूसरे समू से प्रिथक करता है हर वर्ग की अलग-अलग संस्कृति होती है और उनकी अपनी अलग-अलग संस्कृतिक विसेस्ताय ही उनको एक संस्कृति से दूसरे संस्कृति को अलग करती है यह व्यक्ति के जीवन के विवित पच्छों को सबसे अधिक प्रभावित करता है इस प्रकार हम कह सकते हैं कि सांस्कृतिक प्रयावड काताथ पर मनुस द्वारा निर्मित प्रभावित उन विचारों, विश्वासों, नियमों और भौतिक वस्तुओं की संपूर्ता से है जो उनके जीवन को चारों और से प्रभावित करती है दोस्तों सांस्कृतिक प्रयावड हमारे विचारों, विश्वासों, नियमों और भौतिक वस्तुओं की संपूर्ता ये अलग लगतर है कि संस्कृत में अलग लगतर है कि पाई जाती है तो वो सारी संपूरता मिल करी हमें सांस्कृतिक रूप से भी प्रभावित करती सांस्कृतिक प्रयावरण के संदर्व में लैडिस का विचार है कि इसके अंतरगत धर्म, नैतिकत, प्रत्थाएं, लोकाचार, कानून, प्रद्योगी की तथा ब्यवहार के प्रतिमान आ दिय सांस्कृतिक प्रयावरण के अंतरगत कैसे लाडिस की धर्म, नैतिकत, प्रत्हाइं, नैतिकत, विचार के प्रत्हार क्या है लोकाचार क्या है कानून क्या है और प्रद्योगी की क्या है ये सारे ही इसके अंतरगत सांस्कृतिक प्रयावरण के अंतरगत आते हैं और हमारे जो ब्यवहार प्रतिमान है वो भी हमारे सांस्कृतिक प्रयावरण के अंतरगत आते हैं हम जिस सांस्कृतिक प्रयाव उससे हम अपने समाज में निर्मित या प्राकृतिक चीजों से रिलेटेड चीजे सीखते हैं संस्कृति के द्वारा और उनकी अनुरूप अपने को ढालने का प्रयास भी करते हैं और अपनी संस्कृति की अकॉर्डिन अपनी सभिता के अकॉर्डिंग उस चीज को हम अपने अंदर अब्जॉर्ब करते हैं और उसी के कोडिंग अपने आपको ढ़लने का प्रयास करते हैं अपने ब्यक्तितों का निर्माड भी करते हैं तो दोस्तों यहां पे हमने देखा प्राकृतिक यहां पे प्रयावरण के जो प्रकार हमने देखे थे तीन तरह के प्रकार देखे थे सांस्कृतिक प्रयावरण सामाजिक प्रयावरण और प्राकृतिक यह भोगयोलिक प्रयावरण तो इन तीनों को हमने डिटेल से जाना आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएगा अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो एक लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के साथ सेर भी कर दीजेगा और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजेगा हमसे जुड़ने के लिए थांक्यू सो मच जैहिन